जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों 9 फरवरी को राहु के नक्षत्र का परिवर्तन होने वाला है। राहु अपने मित्र की राशि में प्रवेश करेंगे, मित्र की राशि के नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। और ये जो राहु के नक्षत्र का परिवर्तन है, ये बहुत अधिक शुभ सिंह राशि के लोगों के लिए होगा। या फिर आप कह सकते हैं कि इस राहु के नक्षत्र परिवर्तन से आप कैसे अच्छे लाभ प्राप्त कर सकते हैं, आप खूब धन बटोर सकते हैं, अपने कामकाज को, अपने करियर को तेज गति प्रदान कर सकते हैं। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ राहु के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो देखिए, राहु अभी मेष राशि में विराजमान है, जो कि मंगल की राशि है, और अभी तक राहु थे भरणी नक्षत्र में। लेकिन आज 9 फरवरी के दिन राहु अपने मित्र केतु के नक्षत्र अश्विनी नक्षत्र में प्रवेश करने वाले हैं और 29 नवंबर 2023 तक ये इसी नक्षत्र में रहेंगे। जब भी किसी ग्रह का राशि परिवर्तन होता है या फिर किसी भी ग्रह का नक्षत्र परिवर्तन होता है तो उसका सीधा-सीधा प्रभाव हर एक राशि पर देखने को मिलता है। वैसे तो राहु राक्षस ग्रह है, ये राक्षस ग्रह की श्रेणी में आता है और इसको अशुभ कार्यों के लिए ज्यादा जाना जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, राहु शुभ प्रभाव भी देता है और ऐसे शुभ प्रभाव देता है जो आपके जीवन को बदल देते हैं, या फिर आप राहु के द्वारा शुभ प्रभाव खुद से भी प्राप्त कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। राहु और केतु दोनों छाया ग्रह हैं। राहु सिर हैं और केतु धड़ हैं, राक्षस ग्रह की श्रेणी में आते हैं। इसीलिए ये जो राहु के नक्षत्र का परिवर्तन है, अश्विनी नक्षत्र जो कि केतु का है, एक तरह से अपने ही नक्षत्र में प्रवेश है, या फिर कह सकते हैं मित्र के नक्षत्र में प्रवेश है। जब भी कोई ग्रह या तो राशि बदलकर अपने मित्र के नक्षत्र, अपने मित्र की राशि या नक्षत्र में नक्षत्र बदलता है तो उसका शुभ प्रभाव देखता को मिलता है। अब ये मित्र का नक्षत्र है तो यहाँ राहु की जो स्थिति है वो उच्च की है। उच्च की स्थिति में बैठकर राहु शुभ फल देंगे ही देंगे। अब राहु को अगर देखें तो ये किन चीजों के कारक ग्रह हैं? ये हमारे जीवन में अचानक से होने वाली घटनाओं के कारक ग्रह हैं। ये हमारे जीवन में इच्छाओं के कारक ग्रह हैं। ये हमारी इच्छाओं को पूरा कराते हैं, हमारे अंदर इच्छाओं को जागृत करते हैं। इसके अलावा ये ऑनलाइन चीजों के कारक ग्रह हैं। राहु क्योंकि छाया ग्रह हैं तो जो छाया से जुड़ी हैं, जैसे फोटोग्राफी हो गई, मॉडलिंग हो गई, पत्रकारिता हो गई, डाटा हैंडलिंग हो गई, डाटा हो गया, ऑनलाइन जितने भी काम हैं उन सभी के कारक ग्रह राहु को कहा जाता है। यहाँ तक कि विदेश से जोड़कर भी या यात्राओं का कारक भी राहु को ही माना जाता है।
अब इनके नक्षत्र का परिवर्तन कुंभ राशि के लोगों के लिए देखें, सिंह राशि के लोगों के लिए तो सिंह राशि के लोगों के लिए भाग्य भाव में राहु विराजमान है। भाग्य भाव में ही ये नक्षत्र का परिवर्तन होगा, जो कि उच्च स्थिति में होगा। अब इनकी तीन दृष्टि होती है, पंचम दृष्टि, सप्तम दृष्टि और नवम दृष्टि। यही तीन दृष्टि गुरु बृहस्पति की भी होती है। गुरु बृहस्पति जो आगे आने वाले 21 अप्रैल को राशि बदलेंगे और राहु के साथ युति करेंगे। ये एक जबरदस्त युति होगी, राहु और गुरु का एक साथ होना। गुरु और राहु की जो युति है, इससे गुरु चांडाल योग बनेगा, जो कि अशुभ माना जाता है, लेकिन इसका भी आप शुभ फल प्राप्त कर सकते हैं। गुरु ज्ञान के कारक हैं और राहु क्या है? राहु इच्छाओं को दिखाते हैं, राहु अचानक से घटनाओं को। जब भी कोई दो ग्रह एक साथ होते हैं तो उन दोनों के जो प्रभाव है वो ट्रांसफर हो जाते हैं। राहु जो कार्य करेगा वो गुरु जैसे करेगा, गुरु राहु जैसे करेंगे, और जब भी जो ग्रह के इसके गुरु के साथ बैठा होगा तो वो शुभ फल देगा। इस योग का भी आप अच्छे से रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं कि जो जो गुरु हैं, जो ज्ञान देने वाले हैं, उसका सही तरीके से इस्तेमाल करके। पहले राहु के नक्षत्र का जान लेते हैं, क्योंकि उनतीस उनतीस नवंबर तक राहु अश्विनी नक्षत्र में रहेंगे। तो ये इनकी जो दृष्टि है वो पहली दृष्टि तो रहेगी आपके प्रथम भाव पर, दूसरी सप्तम दृष्टि रहेगी तीसरे पर और नवम दृष्टि रहेगी आपके पांचवें भाव पर। सीधा सीधा आपके लगन पर इनका दृष्टि होना राहु आपके व्यक्तित्व पर प्रभाव डालेगा। हाँ, आप थोड़ा एग्रेसिव हो सकते हैं क्योंकि मंगल की राशि है, ये एग्रेशन को बढ़ाती है, जल्दबाजी को दिखाती है। तो जल्दबाजी में कोई काम आपको नहीं करना है, सोच समझ कर करना है। इससे आपका व्यक्तित्व पर शुभ प्रभाव पड़ेगा। आप अपने हर एक कार्य के प्रति समर्पित रहेंगे। सीधे सीधे जो चीजें अपने, अगर आप नया स्टार्टअप करना चाहते हैं तो वहां आपको ज्यादा अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। जैसे मैंने कहा, नई चीजों के कारक ग्रह हैं ये, जो नई चीजों को जोड़ते हैं, अपडेट रहते हैं नई चीजों के साथ, उन चीजों के कारक ग्रह हैं। अगर आप कोई व्यापार करते हैं तो उसे ऑनलाइन आप ला सकते हैं। इसीलिए इस समय जो ऑनलाइन तरीके से काम करते हैं, अपने काम में अपडेट रहते हैं, उनको ज़्यादा लाभ की प्राप्ति होने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो आपको भी अपने कामकाज को अपडेट रखना है, समय के साथ बदलाव करना है, तब आपकी जो स्थितियां हैं वो बहुत शुभ रहेंगी। तो अपने काम का विस्तार करें, आज के ज़माने से जुड़े, ऑनलाइन ज़्यादा कार्य करने की कोशिश करें, या आप पहले से अगर ऐसे कार्य करते हैं तो वो आपके लिए अच्छा है। यहाँ सीधे तीसरे भाव में जो राहु की दृष्टि होगी वो आपको विदेश यात्रा कराएगी, विदेश जाने का मौका दिलाएगी, विदेश में व्यापार करा सकती है। शिक्षा के क्षेत्र में उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, विदेश के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो वहां जाने के चांसेस आपके लिए ज़्यादा बढ़ते हुए इस दौरान दिखाई दे रहे हैं।
भाई बहनों के लिए भी समय बहुत अच्छा रहेगा। तीसरे भाव से यात्राओं के लिए भी बहुत अच्छा समय रहेगा, क्योंकि तीसरे भाव में यात्राओं को भी दिखाता है, भाई बहन को भी दिखाता है। इसके अलावा ये समय जो होगा राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों के लिए भी अच्छा रहेगा। जो राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए भी शुभ समय ये रहने वाला है। इसके अलावा कुछ चीजें हैं जहां आपको सावधानी रखनी है। एग्रेशन में आकर अपने काम को ना बिगाड़ें, ध्यान रखें। पैसों का लेन देन करते समय ध्यान रखें। इस समय ऐसी चीजों से लाभ के योग आपके लिए बने हैं। लॉटरी हो गया, सट्टे हो गया, शेयर मार्केट्स हो गया, इन चीजों से भी लाभ के योग बने हैं। नवम दृष्टि जो पंचम भाव पर पड़ेगी, संतान से लाभ दिलाएगी। संतान का भाव है, शिक्षा का भाव है। शिक्षा के क्षेत्र में ओवरऑल सिंह राशि के लोगों के लिए राहु अच्छे ही फल देने वाले हैं। अब 21 अप्रैल को जब राहु और गुरु इन दोनों का योग होगा, इन दोनों की युति होगी, तब बहुत शुभ रिजल्ट आपको मिलेंगे। सिर्फ चीजों का अच्छी तरीके से आपको देखना है, ज्ञान का सही तरीके से इस्तेमाल करना है। आपके पास गुरु ज्ञान देंगे, लेकिन उसको आप कैसे इस्तेमाल करते हैं, चीजों को समझेंगे, चीजों को देखेंगे और तब आप उन पर अमल करेंगे तो आपको उसका प्रॉफिट मिलेगा। देखिए, जो राहु एक बहुत अच्छी चीज के लिए जाने जाते हैं, जो ऐसा काम करते हैं जो लोग अमूमन नहीं करते, यानी अनोखा कार्य करना, अचानक से चीजों को बदल देना और ऐसा काम करना जो दूसरे नहीं करना चाहते, यानी परंपरा से हटकर कुछ करने की चाहत रखने वाले लोगों के लिए राहु बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाले होते हैं। इसके उपाय करने भी आपके लिए अच्छे रहेंगे। यहाँ विवाह के योग भी राहु बनाएंगे, क्योंकि जो पंचम भाव पर राहु की दृष्टि होगी और साथ में गुरु की दृष्टि भी होगी, विवाह में आने वाली दिक्कतों को दूर करेगी, विवाह से आपको लाभ होगा, विवाह का योग बनेगा। यात्राओं से जुड़ा हुआ अगर आप कार्य करते हैं तो उनके लिए अच्छा रहेगा। राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं तो उनके लिए भी अच्छा रहेगा। पैतृक संपत्ति का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब क्या नहीं करने हैं तो किसी को पैसा देने से पहले दस बार सोचना है। जल्दबाजी में कोई कार्य नहीं करना। जल्दबाजी में आके ऐसे निर्णय ले सकते हैं जिनके लिए आपको बाद में पछताना पड़ जाए। राहु के उपाय जरूर करें। राहु के उपाय करने आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। एक नियम बना लें, प्रतिदिन काले कुत्ते को रोटी खिलाना शुरू करें। सुबह को एक रोटी खिला दी और बस प्रतिदिन एक ये कार्य करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष पर जल जरूर चढ़ा कर आए, बहुत अच्छा रहेगा। और आ, ये एक मंत्र है, इसका भी आप जप कर सकते हैं बुधवार के दिन। ओम राह राहवे नमः। इसका जो जल, इसका जो अगर मंत्र का जाप करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा एक कार्य और कर सकते हैं, सोमवार के दिन भगवान शिव का अभिषेक नारियल के पानी से करें, बहुत अच्छे रिजल्ट राहु सिंह राशि के लोगों को देगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।